दोस्तों, वीडियो में बने रहिए। सर्पदंश के बारे में सही उपचार मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले मान लो आपको कहीं सांप काट लेता है, यहाँ पर हाथ पर मान लो आपको सांप काट लिया, तो आपको पहले पता नहीं है जहरीला है बिना जहर वाला है, इसलिए आपने डरना नहीं है, कुछ खाना नहीं है, कुछ पीना नहीं है, जब तक कि आप डॉक्टरी सलाह ना लो। जहाँ पर सांप ने काट लिया है उस जगह के आजू बाजू में ऊपरी भाग पर किसी ब्लेड से, किसी छुरा से काटना नहीं है। डरना बिल्कुल नहीं है। जितना आप ज़्यादा डरोगे उतने आपके जीने के चांस कम हो जाएंगे अगर जहरीला सांप होता है, इसलिए डरना नहीं है। डर के कारण आपका बीपी हाई हो सकता है, कम हो सकता है, ज़्यादा हो सकता है, इसलिए ज़रूरी बात यह है कि डरना नहीं है। और उसके बाद अगर आपके पास इस तरह से पट्टी हो, ना हो तो आप इस तरह से कपड़ा भी ले सकते हो। मान लो यहाँ पर सांप ने काट लिया है तो अपने शरीर पर जो भी घड़ी है, जो भी आपने रस्सी वस्सी बांधी हो छोटी मोटी, वो सब कुछ निकाल देना है। जो भी अपने शरीर में फिट हो जाए वो सब कुछ निकाल देना है। यहाँ तक कि बेल्ट भी निकालना है, सॉक्स भी निकाल देने हैं, जूते भी निकाल देने हैं, सब निकाल देना है। पूरा ढीला ढीला रखना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर सांप आपने काट लिया, ठीक है, तो इस तरह से लपेट देना है ये, और लपेटते हुए इस तरह से आगे बढ़ना है ऊपरी ओर से। ऊपर से नीचे आए तो भी चलेगा, नीचे से ऊपर आए तो भी चलेगा, कोई बात नहीं, लेकिन ज़्यादा दबाव नहीं देना है, ठीक है। ऐसा तान कर नहीं देना है, हल्के से हाथ से ऊपर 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 आते आते आपने यहाँ तक आना है, ठीक है। अभी मैं अकेला हूँ, अगर मेरे साथ कोई और होता तो जल्दी जल्दी काम हो जाता, ठीक है। इसलिए आपके साथ अगर कोई साथी हो तो आपका काम आसान बन जाता है। तो इस तरह से यहाँ पर बांध दीजिए जाए, ठीक है। बांधने के बाद जहाँ पर सांप ने काटा है वो भाग खुला होना चाहिए। खून बहता है तो बहने देना चाहिए। जिस जगह से खून आ रहा है उस जगह को कपड़े से साफ करते रहना है। जब तक कि खून आ रहा है तब तक अपने बार बार साफ करते रहना है और जल्द से जल्द हॉस्पिटल जाना है। हॉस्पिटल जाते वक्त आप हो सके तो फोर व्हीलर गाड़ी में जाए, लेट कर जाए। लेटना है, सीधे लेटना है, हाथ को थोड़ा दूर रखना है, लेकिन दोस्तों आंखें बंद नहीं करना है, ठीक है। आंखें बंद करोगे हमेशा के लिए आंखें बंद हो जाएगी। आंखें बंद नहीं करना है, लेट कर जाना है, लेकिन सोना नहीं है, ठीक है। ऐसे करके आप हॉस्पिटल जाएं। दोस्तों कौन से हॉस्पिटल में जाए ये भी बड़ी दुविधा है। तो अपने ज़िला में, अपने डिस्ट्रिक्ट में जो भी जिला रुग्णालय है, सिविल हॉस्पिटल, वहाँ पर आप भर्ती हो जाए।
और हो सके उतना जल्दी आप हॉस्पिटल चले जाए। या फिर आप ऐसे हॉस्पिटल में जा सकते हो जहाँ पर विष बाधा पर treatment मिलता हो, सर्पदंश पर उपचार मिलता हो, ऐसे हॉस्पिटल में भी आप भर्ती हो सकते हो। दोस्तों, ये रहा प्राथमिक उपचार जो आप कर सकते हो। लेकिन दोस्तों, घर बैठकर प्राथमिक उपचार होता नहीं है, ये बात आप जान ले। कुछ लोग हमें फ़ोन करके कहते हैं घर के घर में घरेलू नुस्खे बताए, हमारा जो भी पेशेंट वो बच जाए, ऐसा कुछ भी नहीं है। घरेलू नुस्खा सर्पदंश में उपचार में काम नहीं आएगा, आपको हॉस्पिटल जाना ज़रूरी है और नहीं जाओगे तो मारे जाओगे। दोस्तों, कुछ लोग घरेलू घरेलू नुस्खे बताते हैं, ठीक है। नाजा टू हंड्रेड होम्योपैथिक मेडिसिन आपने देखा होगा शायद ये यूट्यूब पर, फेसबुक पर, इंटरनेट पर काफ़ी इस बारे में भ्रांतियाँ फैलाई गई है कि ये जो नाजा होम्योपैथिक मेडिसिन है उसके दो दो बूंद दस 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 मिनट पर ले लो और घर पर ही बैठो और इंसान को मार दो। तो ये पूरी तरह से अंधविश्वास है। मुझे बताओ, गवर्नमेंट फ्री में जिला रुग्णालय सिविल हॉस्पिटल में जो भी अपने डिस्ट्रिक्ट का सरकारी अस्पताल है वहाँ पर ये वाला मेडिसिन एंटीवेनम लगभग ये 900 से हज़ार को मिलता है। आप मुझे बताओ, अगर ये 10 और 20 रुपए वाला जो दवाई है नाजा 200, इससे आदमी अगर बचता है, एक आदमी बचता है, तो करोड़ों का ये जो दवाई है एंटीवेनम, करोड़ों का ये एंटीवेनम गवर्नमेंट हॉस्पिटल में क्यों उपलब्ध करवा रहा है गवर्नमेंट? इतना सारा खर्चा क्यों फिर? गवर्नमेंट का बेवकूफ़ है? नहीं दोस्तों, ये लोग बेवकूफ़ है। ये जो दवाई है किसी अलग बीमारी के लिए इस्तेमाल की जाती है, लेकिन कुछ डॉक्टर्स, कुछ होम्योपैथिक डॉक्टर्स इतने बेवकूफ़ है कि बताते हैं कि ये सर्पदंश पर काम करता है। तो नहीं, बिल्कुल भी ये काम नहीं करता है, क्योंकि मैंने आपको बताया गवर्नमेंट इतना बेवकूफ़ नहीं है कि लाखों करोड़ों के दवाई एक एक जिला रुग्णालय में रखे। तो ऐसा कुछ भी नहीं है। एंटी वेनम आपको लेना ही होगा, लेकिन ये आप खुद नहीं ले सकते, क्योंकि बहुत से बेवकूफ़ लोग इतने हैं कि हम मुझे फ़ोन करके कहते हैं कि एंटी वेनम हम घर में रखेंगे तो हमें का, काट लिया तो हम लेंगे। ऐसा कुछ भी नहीं, आपको हॉस्पिटल जाकर ही लेना होगा, क्योंकि यह एक जहर है, ये सांप के ही जहर से बनाया गया एक जहर है। जैसे हम कहते हैं कांटे से कांटा निकालना, इसी तरह जहर से जहर ही मारा जाता है। तो अगर मान लो यहाँ पर मैंने बताया सांप काट लिया है, तो इस एंटीवेनम से आप बच सकते हो। कब? जब आपको हॉस्पिटल ले जाएंगे, हॉस्पिटल ले जाने के बाद आप जब भर्ती हो जाएंगे हॉस्पिटल में, तब आपका ब्लड टेस्ट के लिए ले जाएगा, तब उसमें समझ में आएगा कि उसमें जहर है या नहीं। उसके बाद आपका treatment शुरू हो जाएगा। उसके बाद आपको धीरे धीरे एक, दो, तीन, चार, पाँच, दस, पंद्रह तक ये एंटीवेनम दे दिया जाएगा। तो सोचो लगभग ये मान लो हज़ार रुपये का तो लगभग आपको 25 से 50 तक ये एंटीवेनम लग सकते हैं। अगर 50 एंटीवेनम लगते हैं आपको, इस हिसाब से अगर आपको 50 एंटीवेनम लगते हैं तो आपको 60-70 हज़ार तक बिल आएगा प्राइवेट हॉस्पिटल में। अगर आप गवर्नमेंट हॉस्पिटल में एडमिट होते हो तो आपको कोई खर्चा नहीं आएगा, क्योंकि सरकार ये दवाइयाँ हमें मुफ्त में दे देती है। और दोस्तों इसी बीच कुछ लोग आपको ये भी कहेंगे कि इस तरह से इंजेक्शन लो, ये वाला हिस्सा काट दो, जहाँ पर सर्पदंश हुआ है उस छेद पर लगाओ और खींचो, ब्लड आएगा, उसमें से जहर भी आएगा, ऐसा भी कुछ नहीं है, ठीक है। दोस्तों ये करना इतना भी ज़रूरी नहीं है, कुछ लोग करते हैं, किया तो अच्छा ही है, लेकिन दोस्तों एक बात मैं आपको बताऊंगा, आपने ये टेक्निक इस्तेमाल की और आपने जहर खींचा, थोड़ा बहुत जहर निकल भी आएगा, खून ज़्यादा आएगा और आप सोचोगे जहर भी ज़्यादा आ गया, अब मैं बच जाऊंगा, ऐसा नहीं। इससे आपके बस मेरे हिसाब से पाँच से दस परसेंट जहर बाहर निकल सकता है, इससे ज़्यादा नहीं। आपको ये टेक्निक करने के बाद भी हॉस्पिटल जाना ही होगा, अगर नहीं जाओगे तो आपका मृत्यु अटल है। दोस्तों बहुत सारे ऐसे अंधविश्वास है, काफ़ी सारे लोग आपको बोलेंगे इस मंदिर में जाओ बच जाओगे, ऐसा भी नहीं, आपको हॉस्पिटल जाना ही ज़रूरी है। और भी आपको कुछ लोग कहेंगे कि किसी मांत्रिक बाबा के पास जाओ, ओझा के पास जाओ, ऐसा भी कुछ ना करिए। सबसे ज़्यादा विषैले सांप अफ्रीका में है, साउथ अफ्रीका में है, वहाँ पर लोग कम मरते हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ पर लोग शिक्षित है, जल्दी तुरंत हॉस्पिटल पहुँचते हैं। लेकिन हमारे लोग क्या करते हैं, पहले ओझा के पास जाएंगे, मंदिर में जाएंगे, घरेलू नुस्खे के बारे में सोचेंगे, इसी में टाइम लगाएंगे और फिर इसमें क्या होता है, मृत्यु हो जाती है जिसको भी सर्पदंश हुआ है। तो ऐसा ना करे। मैं फिर एक बार बोल रहा हूँ, दुनिया में ऐसी कोई भी दवा नहीं है जो आप घर बैठकर सर्पदंश के बाद ठीक हो जाओगे, ऐसा कोई भी दवाई है ही नहीं और होगी भी नहीं। आपको हॉस्पिटल जाना ही होगा। और मैं फिर एक बार कह रहा हूँ, आप हॉस्पिटल नहीं जाओगे सर्पदंश के बाद तो आपकी मृत्यु अटल है। दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको सर्पदंश के बारे में सब कुछ बताया। ये वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर करें, अपने रिश्तेदारों को शेयर करें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। और दोस्तों अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो हमारे इस यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए।